नमस्कार दोस्तों, मैं शीशपाल मलिक स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel today farming zone पे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जिस बारे में बात करने वाले हैं वो है लंपी डिजीज़ या कि lumpy virus, जिसके कि आजकल गायों में पूरे भारतवर्ष के अंदर काफ़ी प्रकोप हो गया है और बहुत सारे गौवंश की इस बीमारी से मृत्यु भी हो गई है। तो आज इस वीडियो में हम अपने पशुओं को लंपी डिजीज़ से कैसे बचाएं, क्या-क्या हम उनकी रोकथाम कर सकते हैं, सरकार द्वारा जारी की गई इसकी वैक्सीन कौन सी है, ये वैक्सीन कहां पर और कैसे अपने पशुओं को लगवा सकते हैं और इसको कब पशुओं को लगवाना चाहिए और वैक्सीन की कीमत क्या है, वो सब बातें हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ये भी बताएंगे कि जब तक आपके पशुओं की वैक्सीन नहीं लग जाती तब तक कैसे अपने पशुओं को हम इस बीमारी से बचा कर रख सकते हैं और बीमारी लग गई तो उसका उपचार कैसे हमने करना है, वो सब कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में दी जाएगी। लेकिन उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है अपने उन सभी दोस्तों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं या पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं, वो वीडियो के नीचे जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है वो दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले। उसके बाजू में जो घंटी का बटन है उसको दबाकर ऑल पर सेट कर ले। उससे होगा ये दोस्तों, जो भी हम ऐसी जानकारी भरी वीडियो आगे अपने इस चैनल पर लेकर आएंगे उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाएगी और आप उससे सबसे पहले जानकारी लेकर अपने पशुओं को बेहतरीन बना सकते हैं, अपने पशुपालन में काफ़ी सुधार कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है लंपी डिजीज़। तो सबसे पहले तो ये जानते हैं कि ये लंपी डिजीज़ उत्पन्न कैसे हुई। दोस्तों सबसे पहले जो इसका मामला सामने आया था वो उन्नीस सौ उनतीस में जाम्बिया नाम का एक देश है, वहाँ पर पता चला था कि ये लंपी डिजीज़ है और इस प्रकार के इसके सिम्टम होते हैं, लक्षण होते हैं। तो सिम्टम क्या होते हैं? सिम्टम्स की मैं बात करूँ तो गायों के शरीर पर मोटी मोटी गांठें हो जाती है, जिनको हरियाणा की देसी भाषा में गुमड़े बोलते हैं। तो ये बीमारी गायों में ही ज़्यादातर होती है, क्योंकि इस बीमारी का असर उन पशुओं पर ही ज़्यादा होता है जिनकी चमड़ी पतली होती है और गायों की चमड़ी भैंसों के मुकाबले काफ़ी पतली होती है, तो ज़्यादातर गायें ही इस बीमारी का शिकार हो रही है। तो उन्नीस सौ उनतीस के बाद आने वाले दशकों में ये अफ्रीका महाद्वीप और इजराइल के आसपास के देशों में देखने को मिली उसके बाद 2019 में बांग्लादेश में इस बीमारी का सबसे पहला मामला सामने आया और बांग्लादेश से ये 2019 में ही भारत के उड़ीसा राज्य में प्रवेश कर गई। तो तब ये भारतीय जो रिसर्च सेंटर है, आईसीआर है, जो कि हिसार हरियाणा में है और एक बरेली में है, तो वहाँ के जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने तभी से इसकी वैक्सीन पर काम करना शुरू कर दिया था और अब जाकर उनकी मेहनत रंग लाई है और उन्होंने इसकी एक परफेक्ट वैक्सीन तैयार कर ली है, लॉन्च कर दी गई है। वो वैक्सीन अभी आपके एरिया में पहुँची या नहीं, वो आप अपने जो सरकारी पशु के अस्पताल है या वेटनरी हॉस्पिटल जिनको बोलते हैं वहाँ पर पता कर सकते हैं। बरेली में जो आईसीआर है और हिसार में जो आईसीआर है उनके वैज्ञानिकों ने मिलकर ये वैक्सीन तैयार की है और ये लगभग सभी वेटनरी हॉस्पिटलों में अभी अवेलेबल है और डॉक्टर घर घर जाकर पशुओं को ये वैक्सीन लगा रहे हैं। दोनों बरेली और हिसार आईसीआर से एक महीने में लगभग ढाई ढाई लाख वैक्सीन का प्रोडक्शन होता है, यानी एक आईसीआर में महीने में ढाई लाख डोज इस वैक्सीन का तैयार हो रहा है और दोनों जगहों को मिलाकर पाँच लाख डोज एक महीने में इस वैक्सीन के तैयार हो रहे हैं। लेकिन भारत में पशुओं के आंकड़ों की बात करें तो पशुओं की संख्या करोड़ों में है, तो, तो उस हिसाब से धीरे धीरे ही ये वैक्सीन पूरे देश में पशुओं को लगाई जाएगी। और दोस्तों, इस बीमारी को आप हल्के में बिल्कुल ना लें, क्योंकि बहुत ही ख़तरनाक ये बीमारी है और हम इस बीमारी का प्रकोप अगर देखा जाए तो इससे बहुत सारे पशुओं की मौत हो चुकी है, तो ये बहुत ख़तरनाक बीमारी है। और यहाँ एक और ज़रूरी बात मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आप ये बीमारी लगने से पहले ही अपने पशुओं को वैक्सीन लगवा लें, क्योंकि इस बीमारी के लगने के बाद वैक्सीन का फिर कोई असर नहीं होता है। और इस वैक्सीन की एक एम एल की डोज होती है, ये एक पशु पर एक एम एल लगती है और इसकी जो कीमत है वो एक पशु की दो से तीन रुपये पड़ती है, जो कि बिल्कुल फ्री के बराबर है। तो सरकार ने ये बड़ा ही सराहनीय काम किया है गौवंश के लिए, गौवंश की जान बचाने के लिए। और अगर आपके पशुओं को ये बीमारी लग गई है तो जब तक वैक्सीन नहीं मिलती तब तक क्या करें। तो दोस्तों, जैसे आपको पता चलने लगता है कि आपके पशु लंपी डिजीज़ से ग्रस्त हो रहे हैं, उनमें लंपी डिजीज़ के लक्षण आपको दिखाई देने लगे हैं, शरीर पर बड़ी बड़ी गांठें बनने लगी है, धीरे धीरे से ये गांठें बड़ा रूप धारण कर लेती है। और आपको बता दूं दोस्तों कि ये गांठें जितनी बाहर की तरफ उभरी हुई होती है उतनी ही अंदर की तरफ भी होती है, जो कि पशुओं को बहुत पीड़ा देती है, क्योंकि सात आठ दिन के बाद ये गांठें फूटने लगती है, उनसे खून निकलने लगता है, पशु की स्थिति बहुत दयनीय हो जाती है। अंदर की तरफ ये मांसपेशियों में फैल जाती है और पशुओं को खोखला कर देती है, पशुओं को बुखार रहने लगता है, सारा शरीर पशुओं का टूटने लगता है, सूखने लगता है, पशु से कुछ खाया नहीं जाता है, पिया नहीं जाता है और पशु धीरे-धीरे मौत की तरफ जाने लगता है। और जो पशु बच जाते हैं तो इसका बाद में जो साइड इफ़ेक्ट होता है वो भी बहुत ख़तरनाक होता है। इससे पशु बांझपन का शिकार हो जाते हैं और बच्चे पैदा करने की उनमें क्षमता नहीं रहती है। और जो दूध वाले पशु होते हैं उनका दूध लगातार घटता जाता है, जो कि पूरे लैक्टेशन में, पूरे ब्यात में कभी उतना पूरा नहीं हो पाता है जितना कि पशु ने देना चाहिए था। तो मेरा कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अगर आपको पता लग रहा है कि आपकी गाय को लम्पी डिजीज़ हो चुकी है तो इसमें आप रोकथाम क्या कर सकते हैं, तो मैं आपको बता दूं, आपको पंसारी की दुकान से ये सामान लेकर आना है। नंबर एक काला जीरा, नंबर दो सनाए पत्ती, नंबर तीन मुलैठी, नंबर चार मजीठ, नंबर पाँच हल्दी, नंबर छः आंवला। और ये पांचों चीज़ें आपको 200-200 ग्राम लेके आनी है, जो कि टोटल 1200 ग्राम होता है, एक किलो 200 ग्राम। तो आपने इन सबको कूटकर पाउडर बना लेना है और मिला लेना है आपस में, क्योंकि हमारे देश में आयुर्वेद में वो इलाज है जो कि आप एलोपैथिक में ढूंढते रहते हैं, लेकिन कभी पूरा इलाज मिलता नहीं वहाँ। तो ये छह चीज़ें कूट कर आपने पाउडर बनाकर इनको मिला लेना है और इस पाउडर की 50-50 ग्राम की पुड़िया बना लेनी है। और लम्पी डिजीज़ से जो आपका पशु ग्रस्त है, ये एक पुड़िया सुबह और एक शाम उसको देते रहने हैं। पाँच सात दिन में आपका पशु ठीक हो जाएगा। और इसको पशु को खिलाना आपने कैसे है वो भी आप अच्छे से जान लीजिए, क्योंकि इसके अंदर जो गंध होती है उससे पशु सीधे तौर पर इसको खाते नहीं है। तो आपने इसको गुड़ में मिलाकर ये आप पशु को खिला सकते हैं, या तो फिर चोकर में मिलाकर खिला सकते हैं, या फिर दलिया वगैरह में मिलाकर ये आप पशु को खिला सकते हैं। डायरेक्ट पशु नहीं खाएगा। तो दोस्तों ये तो था एक देसी इलाज। इसके साथ साथ दोस्तों आपने कुछ सावधानियां भी इसके लिए बरतनी होती है। उनमें एक ये है कि आपने इस बीमारी से ग्रस्त पशु को दूसरे पशुओं से अलग बांध देना है, ताकि उससे स्वस्थ पशुओं को ये बीमारी ना लगे।
क्योंकि ये बीमारी ज़्यादातर मक्खी मच्छरों से फैलती है और जो बड़ी मक्खी होती है, डांस जिसको बोलते हैं, उससे वो मक्खी जो इस बीमारी से ग्रस्त पशु है उनसे खून चूसती है और फिर दूसरे पशुओं पर बैठकर उनका खून चूसती है। तो इस तरह से ये वायरस दूसरे पशुओं में फैल जाता है। तो आपने धुएँ का विशेष प्रबंध रखना है, अपने पशुओं के पास धुआँ लगातार बनाए रखना है ताकि ये बीमारी मक्खी मच्छरों के थ्रू स्वस्थ पशुओं में ना फैले। और आपके जिस पशु को ये बीमारी लग चुकी है उसके लिए आपने क्या करना है, उसके लिए आप फिटकरी लीजिए 40 से 50 ग्राम और उसको 2 से 3 लीटर पानी में मिला लीजिए। फिटकरी आप जानते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छी एंटीसेप्टिक होती है। आपने देखा होगा जो नाई लोग है वो सेविंग करते वक्त फिटकरी का यूज़ करते हैं। अगर आपको रेजर वगैरह उस तरह वगैरह लग जाता है तो वो वहाँ पर फिटकरी लगाते हैं ताकि आपको उसका इन्फेक्शन ना हो। तो ये और एक बात ध्यान रख लीजिए दोस्तों कि जो फिटकरी नाई वगैरह यूज करते हैं वो आपने नहीं लेनी है, क्योंकि वो कम असरदार होती है। जो सिंपल मिश्री के जैसी फिटकरी होती है उबड़ खाबड़, वो आपने लेनी है और वो आपने 40 से 50 ग्राम ले लेनी है और उसको 2 से 3 लीटर पानी में अच्छे से मिला लेना है कूट करके। और उस पानी में एक कपड़ा भिगोकर आपने जो आपके पशु है इस बीमारी से ग्रस्त, उस पशु के शरीर पर आपने पूरे शरीर को उस कपड़े से पोंछना है। एक और बात यहाँ पर ध्यान रखिए दोस्तों कि आपने उस पानी से, फिटकरी के पानी से पशु को नहलाना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि फिटकरी के पानी से नहलाने से पशु को निमोनिया हो जाता है और उसकी मृत्यु भी हो सकती है। तो नहलाना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि कुछ यूट्यूबर भाई बता देते हैं कि फिटकरी के पानी से नहला लीजिए, क्योंकि कपड़े के साथ साफ करने से ये अच्छा रहता है। तो नहलाना बिल्कुल भी नहीं है, उससे आपके पशु की मौत हो सकती है। सिर्फ फिटकरी के गीले कपड़े से आपने पशु के शरीर को साफ करना है। और दोस्तों अब बात करें इसकी वैक्सीन की, तो सरकार ने जो इसकी वैक्सीन लॉन्च की है उसका नाम है लंपी प्रोवैकिंड, जिसकी तस्वीर आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री है सरकार की तरफ से और आप सभी भाइयों ने इस वैक्सीन को लगवा लेना है। कोई ये ना सोचे कि इससे दूध का उत्पादन कम हो जाएगा, क्योंकि ये बहुत ही भयानक बीमारी है दोस्तों और पशुओं की मौत इससे लगातार हो रही है। आंकड़ों की बात करें तो राजस्थान में तकरीबन 1200 के करीब गौवंश की मृत्यु हो चुकी है। गुजरात में भी बहुत सारी गौ माताएँ मर चुकी है और ये आंकड़े आप गूगल पर भी निकाल कर देख सकते हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि ये कितनी भयानक बीमारी है। ज़्यादातर इस बीमारी का प्रकोप राजस्थान, गुजरात और पंजाब के अंदर रहा है। अभी ये हरियाणा में भी प्रवेश कर चुकी है और हरियाणा के कई ज़िलों में पशु इसकी चपेट में आ चुके हैं। तो इसलिए मेरी मानो तो अपने पशुओं को घर के बाहर न निकाले। और कई भाई तो ये भी कहते हैं कि उनके पशु, उनकी गाय घर के अंदर ही बंधी हुई थी और वहीं पर उनको ये बीमारी लग गई है। तो उसका कारण ये है दोस्तों कि ये बीमारी मक्खी मच्छरों से बहुत ज़्यादा फैल रही है और स्पेशली जो बड़ी मक्खी होती है, डांस जिसको बोलते हैं, वो जो मैं पहले भी बता चुका हूँ कि जो इस बीमारी से ग्रस्त पशु है उनके शरीर से खून चूस कर दूसरे स्वस्थ पशुओं पर बैठकर उनका खून चूसती है, तो इस तरह से वायरस उनमें फैल जाता है। तो अपने पशुओं के पास धुएं का विशेष प्रबंध रखें, धुएं से मक्खी मच्छर पास नहीं आएंगे तो ये बीमारी भी नहीं लगेगी। और एक बात दोस्तों, इस बीमारी से संक्रमित पशुओं का दूध भी ना पिए और अपने बच्चों को तो बिल्कुल भी ना पिलाए। और वैसे भी जो दूध आप दूध वालों से लेते हैं उसको भी अच्छी तरह से उबाल कर ही पिए, क्या पता कहाँ से कौन से इन्फेक्टेड पशु से वो दूध आ गया हो। तो इस तरह की बातों का ध्यान रखें और वैक्सीन अपने पशुओं को समय रहते ज़रूर लगवा लें। तो दोस्तों ये थी जानकारी जो ये लंपी डिजीज़ गायों में फैल रही है और जिससे गायों की मौत हो रही है उसके बारे में और उसके इलाज के बारे में। उम्मीद है दोस्तों जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और लाइक से भी ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी समय रहते जानकारी लेकर अपने पशुओं को इस खतरनाक भयानक बीमारी से बचा सके। और दोस्तों आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके ये जानकारी सभी लोगों तक पहुंचाकर हमारे गोवंश की जान बचाने में एक अच्छा योगदान अपना दे सकते हैं। तो जल्द ही मिलते हैं दोस्तों एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो घंटी का बटन है उसको ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि हमारी आगे आने वाली सभी वीडियो सीधे आपके पास पहुंच जाए और आप उनसे जानकारी लेकर अपने पशुपालन को बेहतरीन बना सके। तो जल्द ही मिलते हैं, तब तक नमस्कार।